Hey guys, what's up, Sachin Saxena here. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं whatsapp के बारे में। और मेरा चश्मा टूट गया है, वो कहता है ना, आँख के अंधे नाम नैन सुख। बाय the way, मेरा नेम sachin saxena है। सो गाइज, मुझे लगा कि आप बहुत दिनों से मैंने whatsapp पर कोई वीडियो नहीं बनाया है, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं whatsapp के कुछ न्यू न्यू ट्रिक्स के बारे में जो आपको ज़रूर से पसंद आएंगे। whatsapp के कुछ अननोन ट्रिक्स, स्टेटस से रिलेटेड और भी कुछ कमाल के ट्रिक्स हो सकते हैं जो शायद आपको ज़रूर से जानने चाहिए अगर आप एक whatsapp यूज़र हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि whatsapp पर ऑलरेडी एक फुल ऐप ट्यूटोरियल मौजूद है। अगर आपने whatsapp का वीडियो नहीं देखा तो go and first watch it out कि whatsapp का होल Settings आपको देखने को मिल जाएगा। एंड इस ट्रिक में हम whatsapp के कुछ छोटे छोटे कूल ट्रिक्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलो भाई, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो, मैं आपको सबसे पहले स्टेटस से रिलेटेड कुछ चीज़ें बताता हूँ। सबसे पहले तो आप कोई भी एक स्टेटस सेलेक्ट कर लीजिए। Then आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर फिल्टर ही मिल जाता है, ये तो आपको बेसिकली पता ही होगा कि आप फिल्टर्स वगैरह लगा सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं। नॉर्मली जब भी हम कुछ टेक्स्ट लिखते हैं, आपको पता होगा whatsapp status में जब भी हम कुछ टेक्स्ट लिख देते हैं, लाइक मैं यहाँ पर joker J O K R okay, then मैं आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर ऊपर आप इस आइकॉन पर टैप करेंगे, then आप देखेंगे कि आपका जो टेक्स्ट है उसका फॉन्ट जो है वो चेंज हो रहा है। तो आप इस तरह से अपने टेक्स्ट का फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो in the different different style में, और आप उसे यूज़ कर सकते हो। अगर आप ऐसे चेंज नहीं करना चाहते then आपके पास एक और तरीका है, आप बहुत इजीली यहाँ से चेंज कर पाएंगे फ़ॉन्ट्स को, कलर्स को। तो नॉर्मली आपको पता होगा कलर पैलेट से आप कलर को यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ब्लैक ब्लू जो भी आपको रखना है वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और अगर आप फ़ॉन्ट चेंज करना चाहते हो then आपको कलर पैलेट पे क्लिक करना है और कोई भी एक कलर पे लॉन्ग प्रेस कर लेना है। जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे एंड उसके बाद आप राइट से लेफ़्ट की तरफ जैसे ही मूव करेंगे वैसे ही देखेंगे कि आपका फ़ॉन्ट जो है वो चेंज हो रहा है। इस तरह से आप टेक्स्ट को फ़ॉन्ट चेंज करवा सकते हैं। आपको थोड़ा थोड़ा सा मूव करना है, पहले लॉन्ग प्रेस कर लेना है, कलर पैलेट पे लॉन्ग प्रेस करके रखिए एंड then आप हल्का हल्का ऐसे करके मूव करेंगे, then font change होता रहेगा। तो कुछ इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हो। जब भी आप कोई टेक्स्ट लिखते हो इन the whatsapp या किसी को जब भी मैसेज करते हो, ये हर बार काम आएगी। तो जब भी आप कोई टेक्स्ट लिखते हैं तो उसका कई बार होता है कि आपको स्टाइल या केस जो होता है कभी कैपिटल लिख जाता है, कभी लोअर लिख जाता है, तो आपको पूरा प्रोसेस करके पूरा फिर से सही करना पड़ता है। Then ये ट्रिक आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले आपको टेक्स्ट को पूरा सिलेक्ट कर लेना है, then आपका ये जो अपर केस बटन होता है उस पर क्लिक करना है, तो इसे ऑटोमेटिक सारा कैपिटल हो जाएगा। अगेन आप क्लिक करेंगे तो स्मॉल कैप्स में आ जाएगा और यहाँ से सेंटेंस केस में आ जाएगा, मीन्स आपका फर्स्ट कैपिटल हो जाएगा, बाकी स्मॉल एंड ऑल कैपिटल यानी कैपिटलाइज और स्मॉल। तो इस तरह से आप यहाँ से केसेस को चेंज कर सकते हैं अलग अलग by one tap. The last thing you can do with the font वो ये है कि आप टेक्स्ट को और ज़्यादा अट्रैक्टिव कैसे बना सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे जोकर लिखा है रेड कलर में, पिंक जैसा जो भी है, सो इसको मैंने बहुत ही नॉर्मल से बना लिया और काफ़ी यूनिक सा नहीं लग रहा है, बहुत नॉर्मल सा लग रहा है। इस तरह से टेक्स्ट हर कोई लिख देता है, बट मैं इसको थोड़ा सा यूनिक बनाना चाहता हूँ, थ्री डी बनाना चाहता हूँ। Then आप क्या कर सकते हो, टेक्स्ट लिख लीजिए एंड उसके बाद अगेन आपको टेक्स्ट पे जाना है और यहाँ से कोई दूसरा कलर सेलेक्ट कर लीजिए। लाइक यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इस बारी वाइट, और मैंने जिस तरह से पहले लिखा था सेम उसी तरह से मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ, जिससे मुझे कोई भी चेंजमेंट नज़र ना आए। तो देखिए बस मैंने कलर चेंज किया है, बाकी सारा वही है। तो आप इस टेक्स्ट को इस टेक्स्ट के जस्ट ऊपर हल्का सा थोड़ा ऊपर नीचे रखिए, then ये ऐसा लगेगा जैसे कि ये थोड़ा सा थ्री डी में है। मैं इसको बिल्कुल सेट कर लेता हूँ इसके लाइक लाइक एंड आप देख सकते हैं कि ऐसा लग रहा है कि ये जस्ट थ्री डी में है। मैंने इसका साइज थोड़ा सा चेंज किया हुआ है, इस वजह से ये थोड़ा सा लग रहा है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग आप स्टाइल में इसको रख सकते हैं जैसा आपको अच्छा लगे। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा कमाल लग रहा है। तो इस तरह से लग रहा है लाइक ये थ्री डी जैसा शेप दे रहा है। तो अलग अलग स्टाइल में अलग अलग तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप इस पेंसिल आइकन पर क्लिक करते हैं, then यहाँ से आप कलर कोई भी एक कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं और आप स्क्रीन पे कुछ भी इस तरह से ड्रा वगैरह कर सकते हैं। बट इन the sense अगर मैं आपसे कहता हूँ कि आप यहाँ से इस पेंसिल आइकन का जो पॉइंटर का साइज़ है उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करिए, then वो आप नहीं कर पाएंगे। Then इसमें मैं आपको बताता हूँ आप क्या कर कैसे करके आप इस जो ड्रॉ बटन होता है इसका जो पॉइंटिंग साइज रहता है उसको कैसे आप इंक्रीज़ या फिर डिक्रीज़ कर सकते हो। Then उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आप यहाँ पर ये देखना है ऊपर कलर पैलेट पे कोई भी एक कलर पे सिलेक्ट कर लेना है। Then जैसे यहाँ पर ये डॉट शो होता है आपको यहीं पे रुक जाना है, थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करना है एंड आपको राइट से अगेन लेफ्ट की ओर जाना है। Then आप देखेंगे ऊपर जो साइज है वो इंक्रीज़ हो रहा है। Then जैसे ही साइज इंक्रीज़ हो जाए अब आप यूज़ करेंगे, then आपको चेंज देखने को मिल जाएगा और आपका जो टेक्स्ट वो जो ड्रॉ का साइज है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आपको अगेन फिर से छोटा चाहिए तो अगेन ऐसे करके जाना है एंड जैसे ही आपको यहाँ पे पॉइंटर दिखने लगे वैसे ही आपको लॉन्ग प्रेस करना है और फिर से राइट से लेफ्ट की तरफ ग्रो होगा और लेफ्ट से राइट की तरफ छोटा हो जाएगा। एंड अब आप देखेंगे कि काफ़ी फ़र्क आ गया है। तो इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। रिकॉर्ड करते हैं या फिर हम कोई भी एक फ़ोटो वगैरह यूज़ करते हैं, लेकिन हम नहीं चाहते कि इसमें हमें इस फ़ोटो को दिखाना है, बल्कि मैं ऐसे टेक्स्ट को लिखना चाहता हूँ डायरेक्टली इमेज पर, या मैं कोई वीडियो प्ले कर रहा हूँ तो वीडियो में भी मैं नहीं दिखाना चाहता हूँ कि वीडियो केवल मुझे ऑडियो सुनाना है। Then आप ऐसे में क्या कर सकते हो, कोई भी कलर पैलेट से कलर सेलेक्ट कर लीजिए और लॉन्ग प्रेस कर दीजिए स्क्रीन पर, then इससे स्क्रीन में पूरा वही कलर आ जाएगा जो आपने सिलेक्ट किया होगा। ये सेम प्रोसेस आप वीडियो पर भी कर सकते हैं। जस्ट आपको वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है। लाइक जैसे मैंने यहाँ पे एक वीडियो इंसर्ट करा ली है, अब जैसे मैं वीडियो मैं वीडियो में केवल ऑडियो सुनाना चाहता हूँ, वीडियो नहीं दिखाना चाहता, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जनरली कलर पैलेट पे चले जाएं और यहाँ से आपको कोई भी एक कलर को सिलेक्ट कर लेना है और लॉन्ग प्रेस को ऐसे करना है। Then video का भी जो कलर है वो फुल में चेंज हो जाएगा और यहाँ पर आपको केवल ऑडियो मिलेगा। यहाँ पर तो मैंने जी I F का रखा है, ऑडियो नहीं मिलेगा। अगर आप वीडियो में कर लेंगे और फिर प्ले करेंगे और स्टेटस पर लगा देंगे तो आपको आवाज़ भी सुनने को मिलेगा और स्क्रीन पर कुछ भी नहीं दिखाई देगा, मीन्स वही कलर दिखाई देगा जो आपने ऐसे लॉन्ग प्रेस करके रखा हुआ है। और ये सेम प्रोसेस आप सेम इमोजी के साथ भी कर सकते हैं। अगर आपने कोई इमोजी वगैरह लिया हुआ है और आप चाहते हैं कि आपको नॉर्मल इमोजी नहीं दिखाना है तो आप यहाँ से कोई भी एक इमोजी को सिलेक्ट कर लें। लाइक मैं कोई भी एक मस्त सा इमोजी सेलेक्ट कर लेता हूँ। लाइक सपोज that मैंने इस इमोजी को सिलेक्ट किया और मैं चाहता हूँ इस इमोजी का कलर चेंज करना, तो आप यहाँ से इमोजी का भी कलर चेंज कर सकते हैं। अगर आप उस पर जाकर पहले एस्ट्रिक्स का सिंबल और लास्ट में एस्ट्रिक्स का सिंबल दे देंगे, then क्या होगा, वो टेक्स्ट जो है वो बोल्ड हो जाएगा। उसी तरह से आप अगर यहाँ पर ये वाला सिंबल दे देंगे टेक्स्ट लिखने से पहले और इसको भी लास्ट में बंद कर देंगे, then आपका सब वो स्ट्राइक थ्रू आ जाएगा, बीच में इस तरह से कट का निशान आ जाएगा। और अगर आप यहाँ पर क्या करते हैं, अंडर स्कोर लगा देते हैं और फिर आप कोई टेक्स्ट लिख देते हैं और उसके बाद अगेन से अंडर स्कोर को बंद करते हैं तो इटैलिक हो जाएगा। और भी बहुत सारे थे, मैंने बहुत पहले वीडियोस में बताया हुआ है whatsapp की, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। नेक्स्ट ट्रिक काफ़ी अमेजिंग है। बेसिकली एक सर्विस है जिसको नेम बोलते हैं Duta. तो आप Duta service अपने whatsapp पर एक्टिवेट कर सकते हो। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको ये वाला नंबर जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस नंबर को अपने whatsapp में सेव कर लेना है, किसी भी नेम से कर सकते हो। मैंने यहाँ पे विकी नाम से किया हुआ है because Wikipedia का ये काम करता है इस वजह से। और then आपको चले जाना है अपने whatsapp में। whatsapp में आने के बाद आपको एक ग्रुप क्रिएट करना है। बेसिकली ग्रुप में आपको अपने आप को, यानी कि आप तो ऐड हो गए होगे, साथ ही साथ आपको ये जो विकी वाला नंबर है वो उसको ऐड कर लेना है। दोनों लोग ऐड हो जाने के बाद आप क्या कर सकते हो, इसमें बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। लाइक आप अपनी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो Duta से काफ़ी सारी चीज़ों की, और कुछ चीज़ें इसमें बंद हो गई हैं, कुछ चीज़ें अभी भी काम कर रही हैं। लाइक आप किसी भी सॉन्ग का लिरिक्स सुन सकते हो, आप कोई भी मूवी सर्च कर सकते हो, कोई म्यूजिक सर्च कर सकते हो और कोई मीनिंग देख सकते हो डिक्शनरी का। तो वो ये सारी चीज़ें काम कर रही हैं। जस्ट आपको यहाँ पर टाइप करना है डी I C T और स्पेस देना है, उसके बाद वो वर्ड आपको लिख देना है जिस वर्ड का मीनिंग आप जानना चाह रहे हो। लाइक मैं यहाँ पे कोई वर्ड लिख देता हूँ एफ ओ ई, जैसे मुझे इसका मतलब जानना है, जैसे मैंने यहाँ पे सर्च करता हूँ, then आपको यहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा foe noun an army adversary specially a member of an opposing military force a personal enemy. तो इस तरह से आप यहाँ पर इनेमी वर्ड मिल गया कि मतलब दुश्मन को बोलते हैं फो, लाइक इस तरह से। तो आप किसी भी वर्ड का मीनिंग वगैरह निकाल सकते हो इसकी हेल्प से। और भी बहुत सारे काम कर देता है। आप कोई मूवी का नेम लिख सकते हो, लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मूवी, स्पेस मैं यहाँ पे जैसे कर देता हूँ, कोई मैं मूवी का नेम डाल देता हूँ, लाइक मैं यहाँ पर लिख देता हूँ दिल।
तो यहाँ पर ये कोई मूवी दे रहा है, ये काफ़ी पुरानी सी मूवी आ गई दिल, और यहाँ पर ये आ गई रेटिंग्स क्या है, क्या पूरी डिटेल आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं वगैरह वगैरह वगैरह। तो इस तरह से ये कुछ काम करता है, तो आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। अगर आप whatsapp use कर रहे हो और आप चेक कर रहे हो कि आपका जो whatsapp में डेटा है वो बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ हो रहा है, मतलब आपका डेटा बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तो आप चेक कर सकते हो कि किस पर्सन के साथ आपकी बहुत ज़्यादा चैटिंग हो रही है और आपका whatsapp बहुत ज़्यादा डेटा यूज़ कर रहा है। तो आपको सिंपली चले जाना है Settings में। यहाँ पर आने के बाद आपको simply data and storage usage में चले जाना है। Then आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है स्टोरेज यूसेज। Then यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आपको किस पर्सन से आपसे आपने कितना चैट किया है और कितना डेटा वो वहाँ पर स्टोर कर रहा है। लाइक आप यहाँ पे देख सकते हैं इतने के भी इतने M B data store use हो रहा है और कितना क्या यूज़ हो रहा है किस पर्सन से चैट में। और लास्ट में आपको आप किसी भी पर्सन पर टैप करेंगे then आप देख सकते हैं कि कितने टेक्स्ट मैसेजेस हैं, कितने कॉन्टैक्ट, कितनी लोकेशन, कितनी फ़ोटोज़, क्या क्या मतलब डेटा शेयर किया गया है और उस हिसाब से टोटल कितना बन रहा है। अगर आपको डिलीट करना है तो आप सिंपली फ्री स्पेस पर क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद अगर आपको वो आइटम डिलीट करने हैं तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, डिलीट आइटम पर क्लिक करके क्लियर कर देंगे, सेलेक्ट करके, then आपका पूरा डेटा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट सेटिंग आती है whatsapp के नोटिफिकेशन से related. In the case normally होता क्या है कि आप whatsapp यूज़ कर रहे होते हैं एंड whatsapp पर क्या है कि आपको नॉर्मली नोटिफिकेशन मिलते हैं, आपको स्क्रीन पर पॉपअप नहीं आता है। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने नोटिफिकेशन को ब्लॉक करके रख देते हैं कि बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशन आ, तो ऐसे में आप पॉपअप नोटिफिकेशन को अपने अकॉर्डिंगली मैनेज कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, whatsapp का जो नोटिफिकेशन है उसे जनरली क्लोज़ करके रखता हूँ और मुझे कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलता, जब मैं ओपन करता हूँ तभी मैं whatsapp यूज़ करता हूँ। Then मैं क्या चाहता हूँ, जब इन the case मैं whatsapp यूज़ नहीं कर रहा हूँ और मैं अपने फ़ोन का भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ, यानी कि मैं whatsapp को यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं whatsapp से बाहर हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और मैं दूसरे एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे पॉपअप नहीं चाहिए। बट इन the case मेरा फ़ोन फ्री कहीं पर रखा हुआ है और उसका स्क्रीन टर्न ऑफ है और मैं ऐसे में अगर कोई मुझे whatsapp मैसेज करता है और तो मुझे whatsapp मैसेज पॉपअप स्क्रीन में शो हो जाए अगर मेरा इंटरनेट कनेक्शन ऑन होगा तो। तो आप क्या कर सकते हैं, सिंपली नोटिफिकेशन में जा सकते हैं एंड यहाँ पर पॉपअप नोटिफिकेशन है, आप इसको अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर सेट करके रखा है ओनली when screen off, जब मेरा स्क्रीन ऑफ होगा और मेरा इंटरनेट ऑन होगा, यानी कि मेरा फ़ोन कहीं पर पड़ा हुआ है अलग से और स्क्रीन भी ऑफ है, then यहाँ पर मेरा जैसे ही ऑफ लगा हुआ है ओनली when screen off, तो क्या होगा, कोई मुझे whatsapp पर मैसेज करेगा या कोई भी नोटिफिकेशन होगा whatsapp से रिलेटेड तो मुझे स्क्रीन पर शो हो जाएगा उस टाइम पे। तो इस तरह से बहुत कमाल का फीचर लगता है कि मैं whatsapp पर ऑफलाइन रहता हूँ तब भी मैं, और जब मैं तो इस तरह से आप जब whatsapp को यूज़ नहीं कर रहे होते हैं तब भी आप whatsapp पर मैसेजिंग कर सकते हैं।